आज किस वीडियो में आपको देली टेकनोलोजिकल उनिवर्सिटी डीटियो के तरफ से एक नहीं पर नोडिफिकेशन्स आउट की गई है जिसके बारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ यह जो है पहले जाना जाता था देली कॉलेज ऑफ इंजिनेरिंग के ना में अप्लाइ कर पाऊगे तो सभी कुछ जाने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं मैं सभी कुछ आपको एक एक करके बता रहा हूँ और दिख सकते हैं यह हमारा टिली ग्राउन चैनल है जरूर सी यहां से जोइन होकर करेगा बहुत सारे से नोटिस फीडिया फाती जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो मैं यहीं पर पोस्ट कर देता हूँ और अगर आप वाट्साप पर अप्डेट चाते हैं तो वाट्साप का ग्रूप है चैनल है डिस्क्रिप्शन में एक वाट्साप नमर दियागा उसको सेव करके उस पर आप एक मैस करते होगे जैसे मेसेज करोगे तुरंत सभी लिंक्स वगरा रिसीब हो जाएंगे तो वहाँ पर भी क्लिक करके आप सभी जगा जोएन हो सकते हैं देख सकते हैं यह इसका ओफिस्यल नोटिफिकेशन है और इसमें आपको बहुत सारे अलग-अलग ब्रांचेज के लिए व वेकंसि। उसका इलेक्ट्रोनिक्स यान कम्ट्रोनिकेशन मैं यहां पर तुटल psychology में आप वैकल गया है कंप्ट्रीक्स के सकते हैं यहांपस के सकते हैं सभी ब्रांच में आगर आप यहांपर कर रखे हैं तुभी अप्लाइश कर चे रखे होंगे वीटेक तो भी यहां पर कर सकते हैं सभी कुछ मैं आपको एक और किस वीडियो मता नहीं हूँ उसे बिल्कुल होंगे अप्लाइ करने के लिए और अलिए इंडिया से कहां से आड़ी है तो यह डी टी व के तरफ से देखने के लिए दिल ही Technological University के तरफ से यह विकंसी यहां पर आट की गए इसकी यहां पर Increase या decrease हो सकती है यह इसकी Official Notification है दिल ही Technological University Location इसकी यहां पर दिल ही रहने वाली है फॉर्मली इसकी जो नाम है यहां पर दिल ही College of Engineering यहां पर था और यह इसकी लोकेशन से इसकी देल ही रहने वाली है अभी जो इसमें एपरेंटिस के पोस्ट पे यह विकंसी यहां पर आउट की गए दर 24-25 के लिए तो बहुत सारे ऐसे कंडिडेट्स हैं तो डिपलोमा या ग्रेजुएट नियूली पासओट कंडिडेट्स हैं वो लोग यहां पर जरूर से ट्राइ कर सकते हैं अगर आप लोग डिपलोमा या बी बीटेक होल्डर्स हैं ग्रेजुएट होल्डर्स अलग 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 जो ब्रांचेज यहां पर दिये गए इंजिनियरिंग डिस्सिप्लीन में तो आप यहां पर जरूर से ट्राइ कर Electrical Electronics and Communication Information Technology CSIT Computer Science and Information Technology या Software Engineer उसके अधियां पर Applied या Physics Electronics Library Sense यह सभी ब्रांज से अगर आप यहां पर कर रखे होंगे Diploma या अगर Graduate तो आप यहां पर Apply कर पाओगे वहें पर बात करें Total Number of Vacancies की तो यह आपको 82 यहां पर Modifications है और बात करें Statements की तो जो Diploma Holders है उनके लिए 8000 यहां पर पर मंत Statements मिलती है और जो Graduate Holders होंगे उनके लिए आपको 9000 पर मंत आपको Statements मिलेगी अब बात करते हैं Application Procedure की किस तरीके से अगर आप इसमें इंट्रेस्टेट हैं और अप्लाइ करना चाहते हैं तो यहां पर देखोगे Candidate Must Register Themself in the National Apprenticeship Training SKM Nats का Portal है जो कि यहां पर नया Portal Launch हुआ है 2.0 तो इस Portal में आपको Sign Up करना है Registration करने के लिए कैसे Registration करना है मैं एक Playlist बना दिया हूँ उस Playlist में सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे जो कि Nats Portal से रिलेटेड होने वाली है तो उस पोर्टल उस प्रले लिस्ट में विजिट कीजिए सभी वीडियो को देखिए वहां पर कैसे Registr करना है रजिस्टर करके आपके पास Registration नमर होना mandatory है और यह आपको इसे एड्रेस पर forward करना होगा application जो की 25-7-2024 से पहले वहां पर पहुंच जाए इस एड्रेस पर आपको अपनाए कर इसमें PDF होगा इसको आपको download करके इस एड्रेस पर नजदी की पोस्ट ओफिस में जा करके आप सेंड कर सकते हैं इसमें कौन-कौन से जरूरत की documents is required to be sent to the following address on or before 25th of July 24 तो यह इसका last date है इस date से पहले जरूरत से इसको send कर दिया है ताकि यहां पर पहुंच जा यह इसका address है जो envelop होगा उसके उपर में आपको यह address mention जरूरत से कर देना है और यह special notes में जो यह vacancies है increase या decrease की जा सकते हैं जो कि DTU Delhi Technological University reserve the right to increase या decrease the vacancies और cancel the recruitment process if need so arrive तो यह जो vacancies है घटाई या बढ़ाई जा सकते हैं जो कि आने वाले दिनों में कोछ अगर इनमें changes होता है तो आपको देखने के मिलेंगे originals and copies of all relevant documents along with application form to be carried by the individuals at the time of interview for verification तो originals, copies and जो भी इनके relevant documents है या original form में आपको interview के time में वहाँ पर जरूरत पढ़ेंगे तो यह था इसका detail information आप आप इसको समझे होंगे मिलता है next video में तब तक के लिए सुक्रिया और thank you वीडियो को जरूर से like से और subscribe कर दिजेगा और दिख सकते हैं यह हमारा telegram channel है जरूर सी यहाँ से join होकर करेगा बहुत सारे से notice video फाती जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो मैं यहीं पर post कर देता हूँ और अगर आप whatsapp पर update चाहते हैं तो whatsapp का group है channel है description में whatsapp नमर दियागा उसको save करके उस पर आप एक message कर दोगे जैसे message करोगे तुरंत सभी links वगरा receive हो जाएंगे तो वहाँ पर भी click करके आप सभी जगा जोईन हो सकते हैं